एक सपने के तूट कर चकना चूड हो जाने के बाद दूसरा सपना देखने के होसले को ही जिंदगी कहते हैं जिंदगी में ये हुनर भी आजमाना चाहिए है अपनों से हो जंग तो हार जाना चाहिए गजब की एकता देख ली मैंने इस जमाने में जिन्दो को गिराने में और मुर्दो को उठाने में हिसाब किताब सिर्फ उपर वाले ने ही सही लगाया सब को खाली हाथ भेजा और खाली हाथ बुलाया जिन्दिगी में दो मित्र ऐसे जरूर होने चाहिए एक क्रिष्ण जैसा जो नौ लड़े फिर भी जीत पक्की कर दे दूसरा कर्ण जैसा जो हार सामने हो फिर भी साथ नो छोड़े सिक्षा तेड़ी अच्छी है तो सफलता तेड़ी दासी है नियत तेड़ी अच्छी है तो घर में मतुरा कासी है बुड़े वक्त में कंधे पर रखा हुआ हाथ काम्याभी पर मिलने वाली तालियों से कहीं ज्यादा किम्ती होता है दुनिया में दो ही चीजे ऐसी है जिसे देने में किसी का कुछ नहीं जाता एक मुस्कुराहट और दूसरी दुआ मीठे बोल बोलिये क्योंकि अलफाजों में जान होती है इनहीं से आरती अरदास और अजान होती है ये दिल के समंदर के वोम होती है जिनसे इंसान की पहचान होती है कितना मुस्किल होता है मड़े हुए मन को जिन्दगी वर जिन्दा जिस्म में डोना आपका ब्यवहार खुद के प्रतिक कैसा है या सुनिश्चित करता है कि दूसरों का ब्यवहार आपके प्रतिक कैसा होगा जिन्दगी छोटी नहीं होती लोग जीना ही देर से शुरू करते हैं जब तक रास्ते समझ आते हैं लोटने का वक्त हो जाता है मन की बात कह देने से फैसले हो जाते हैं और मन में रख लेने से फासले हो जाते हैं जब छोटे थे हर बात भूल जाया करते थे दुनिया कहती थी याद रखना सीखो जब बड़े हुए तो हर बात याद रहती है पर दुनिया कहती है कि भूलना सीखो इंसान बहुत खुदगर्ज है, पसंद करे तो बुड़ाई नहीं देखता, नफरत करे तो अच्छाई नहीं देखता इंसान हस्ता तो सब के सामने है, लेकिन रोता सिर्फ उसी के सामने है, जिस पर उसे खुद से ज़्यादा भरोसा हो जिन्दगी आसान नहीं होती, इसे आसान बनाना पड़ता है, कुछ अंदाज से और कुछ नजर अंदाज से सच्चाई और अच्छाई की तलास में चाहे पूरी दुनिया घूम लो, अगर वो हमारे अंदर नहीं है, तो कहीं भी नहीं है जिन्दगी में चुनोतिया हर किसी के हिस्से नहीं आती, क्योंकि किस्मत भी किस्मत वालों को ही आजमाती है आये थे कुछ लोग मेरा दुख बाटने, पर जैसे ही मैं थोड़ा खुस हुआ, वो नाराज होकर चल दिये सच कहूं, तो कई बार हम इतने बेवकूप हो जाते हैं, कि जो सक्स हमारी कदर नहीं करता, हम उसी के पीछे पड़े रहते हैं कुछ लोगों में इतनी काविलियत होती है, कि आप कितनी भी अच्छी बात कहो, वो उसमें बुड़ाई खोज ही लेते हैं मिठास रिष्टों में छुपी होनी चाहिए, बातों में तो चासनी कोई भी घोल लेता है, जहां अपनों के सामने ही अपनी सच्चाई साबित करनी पड़े, वहां हम बुड़े ही ठीक हैं अगर कोई आपको बुड़ा कहे, तो दिल पे मत लेना, क्योंकि इस दुनिया में कोई नहीं है, जिसे सब अच्छा कहे जिस इनसान को हम बेहज प्यार करते हैं, जिन्दगी में वही इनसान हमारा सब से ज़्यादा उठाता है अगर गौर से सोचोगे, तो तुम्हें ये एहसास होगा, कि गश्ट देने वाला हमेशा कोई अपना ही खास होता है पुराने जमाने में लोग एक दूसरे की हिम्मत बढ़ाते थे और आज कल बलड प्रेसर बढ़ाते हैं आपके पास कितने सारे हैं, उससे कोई फर्क नहीं परता, आपके काम कितने आएंगे, ये महत्वपूर्ण है ये तीन चीजे काफी है जिन्दगी का सुकून छीनने के लिए, जूठा प्यार, मतलवी यार और पंचायती रिस्तेदार कुछ लोगों को छोड़ना बहुत जरूरी हो जाता है, अगर हम उन्हें ना छोड़े, तो वो हमें कहीं का नहीं छोड़ते किसी का साथ अगर जिन्दगी भर चाहते हो, तो उसे कभी मत बताना कि तुम उसे कितना चाहते हो कोई इनसान आपको धोखा दे, यह उसकी गलती है, पर वही इनसान फिर से धोखा दे, तो यह आपकी गलती है अपने होसले को यह मत बताओ कि तुमारी पड़ेसानी कितनी बड़ी है, अपने पड़ेसानी को यह बताओ कि तुमारा होसला कितना बड़ा है जुनून जैसी कोई आग नहीं, नफरत जैसा कोई दरिन्दा नहीं, मुर्खता जैसी कोई जाल नहीं, और लालच जैसी कोई धार नहीं चलो चोड़ी से रखाते हैं, खुसहाली उनके सिरहने में, जिने अर्षा भीता है, खुल कर मुस्कुराने में दिल हजार बार चीखे, उसे चिलाने दीजिए, जो आपका नहीं हो सकता, उसे आराम से जाने दीजिए दूसरों की अपेक्षा आपको देर से सफलता मिल रही है, तो उदास मत हो ये, क्योंकि छोटे घर जल्दी बनते हैं, लेकिन महल बनने में समय लगता है झाल